ब्रेन बस्ट में आपका फिर एक बार स्वागत करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप जब इन प्रोग्रामों को देखते हैं तो उस वक्त जो आपके कमेंट्स होते हैं वो हमारे लिए भी बहुत अच्छे लगते हैं हमें, और आपको भी शायद इस प्रोग्राम से कोई ना कोई ऐसी दिलचस्प बातें नज़र आती होंगी या सुनाई देती होंगी जिसमें आपका भी इंटरेस्ट बनता है। ब्रेन बस्ट में हमारी कोशिश ये होती है कि हम जो लेटेस्ट इस वक्त न्यूज़ चल रही है, ख़ास करके हमारे हिंदुस्तान के उस बॉर्डर के ऊपर जहाँ पर चाइना ने ये कोशिश की कि हम किसी न किसी तरीके से हिंदुस्तान की काफ़ी ज़मीन को हड़प कर लें। ऐसा हो नहीं सका। हालाँकि हिंदुस्तान के 20 नौजवान शहीद हुए बॉर्डर पर। ये भी एक दुनिया में अजीब किस्म की लड़ाई थी कि बॉर्डर के ऊपर हाथों पाई में हाँ जी 20 हिंदुस्तान के सोल्जर्स शहीद हुए। चाइना ने अपनी कोई खबर नहीं दी, लेकिन जितने भी रिसोर्सेज हैं जिसको आप कह सकते हो, उनसे ये पता चलता है कि चाइना के भी काफ़ी नुकसान हुआ। कई लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि 40 और 45 तक उनके सोल्जर्स जो हैं वो मारे गए। खैर, चाहे एक सोल्जर की जान चाहे चाहे 40 की चाहे चाहे चाइना की, चाहे हिंदुस्तान की, वो आम आदमी की जान जाती है जिसमें हमें बहुत दुख होता है। इट डजेंट मैटर कि वो चाइना जो है उसके गए, लेकिन इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ऐसे कन्फ्लिक्ट क्यों क्रिएट होते हैं। चाइना का जो अग्रेसिव रूप हम देख रहे हैं पिछले दो तीन साल से, वो दुनिया में एक नए किस्म का रूप लोगों के सामने नज़र आ रहा है। पॉलिटिशियंस भी जो है वो भी काफ़ी परेशान है कि भाई चाइना जो है वो इतना बढ़िया रिलेशनशिप सबसे साथ बनाना चाहता था, लेकिन उसके बावजूद इस किस्म का जब वो रिएक्शनरी एक्शन लेते हैं, मैं इसको रिएक्शनरी कहता हूँ इसलिए कि ये जो सोच है ये सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी की रिएक्शनरी सोच है जो कि इस वक्त उनको कंपेल करती है कि आप इस किस्म के एक्शन लो। अरे भाई, दुनिया में आप बिजनेसमैन हो, देखिए वो तीस साल में उनकी इकॉनमी थर्टीन ट्रिलियन की हो गई। किस वो कुछ चाइना के सिर पर नहीं हुई, वो सारे के सारे वेस्टर्न वर्ल्ड के सिर पर हुई है। वेस्टर्न वर्ल्ड वाले वहाँ पर गए, उन्होंने वहाँ पर इन्वेस्ट किया, इसलिए चाइना की इकॉनमी जो है वो ऊपर बढ़ी। अगर वेस्टर्न वर्ल्ड वहाँ पर ना जाता, वेस्टर्न वर्ल्ड वहाँ पर इन्वेस्ट ना करता, खास करके अमेरिकन जो कॉरपोरेशन है उन्होंने तो बेइंतहा वहाँ पर पैसा लगाया।
इसी तरीके से हमने ये देखा कि और भी जो डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज़ हैं दुनिया की, चाहे वो यूरोप की हों, चाहे वो जापान की हों, या कोरिया की भी कंपनियों ने वहाँ पर जाके इन्वेस्ट किया। मैं ये जब मैंने ये खबर पढ़ी तो मैं हैरान हो गया कि कोरिया जैसा कंट्री जो कि हर चीज़ अपने यहाँ पर बनाता है, वो भी वहाँ पर जाके उन्होंने भी उसका फ़ायदा उठाया। मुझे ये नहीं पता देखिए जो कॉरपोरेशन होती है उनका फ़ायदा क्या होता है, वो एक ही चीज़ सोचती हैं, प्रॉफिट प्रॉफिट एंड प्रॉफिट। अगर उनको प्रॉफिट कहीं नज़र आता है तो वो अपना बोरिया बिस्तरा उठा के वहाँ चले जाते हैं। तो इस प्रॉफिट के लालच में कितने बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट किए गए चाइना में, ये हमने देख लिया और चाइना एक इकोनॉमिक पावर बन गया। आज ताहिर साहब से सबसे पहले यही बात करनी है कि जो कंट्री इकोनॉमिक पावर बनना चाहता है वो ऐसी बेवकूफ़ी कैसे कर सकता है कि वो दुनिया को ये शो कर रहे हैं कि हम बहुत अग्रेसिव हैं। वो हिंदुस्तान को जो है हर वक्त कहीं ना कहीं बॉर्डर के ऊपर तंग करता रहे। हालांकि जब उन्होंने ये इस वक्त काम किया है तो दुनिया का तकरीबन कोई ऐसा कंट्री नहीं है जिन्हों जिसमें उन्होंने इसको बहुत बुरे तरीके से जो है वो इनको मैं कहता हूँ कि इनकी नखेदी की। लेकिन ये बात ये बात नहीं है, बात ये है कि ऐसा क्यों किया। अब तो वो रिट्रीट भी हो गए, चलो हिंदुस्तान और चाइना का आपस में फ़ैसला हो गया, वो रिट्रीट हो गए। लेकिन मेरा ताहिर साहब से ये सवाल है कि रिट्रीट तो वो हो गए, उसके बारे में भी वो बात करेंगे, लेकिन इतनी बड़ी इकॉनमी बनने के बाद और दुनिया में आप नंबर वन इकॉनमी बनना चाहते हो 2050 तक, पहले तो टारगेट था 2030 का, वो तो अब शायद ख़त्म हो गया, अब रह गया टारगेट 2040 या 2050। तो फिर इस किस्म के जो उनकी सोच है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की, ये क्यों है, है? इसके लिए थोड़ा सा पहले स्वागत करते हैं ताहिर साहब का और फिर इसके ऊपर उनसे बात करते हैं कि ये आखिरकार ये सोच तो मैं समझता हूँ कि किसी बेवकूफ़ों की होती है, अक्लमंद आदमी तो ऐसी सोच रखता ही नहीं।
देखिए, बात यह है कि चाइना को डॉक्टर साहब एक फ्री पास मिला हुआ था फॉर अ लॉन्ग टाइम। उनका ये ख्याल था कि अब हम एक इकोनॉमिक माइट बन चुके हुए हैं, अब हम जिस तरह का चाहे एग्रेशन कर सकें। लेकिन अब उन्हें अंदाज़ा हो रहा है कि वो जो उनका ख्याल था कि हम बीस थर्टी तक यानी 2030 तक हम कोई दुनिया की द ओनली सुपर पावर बन सकते थे, अब वो मैं आपको कहता हूँ अब वो बीस चालीस तो दूर की बात है, बीस पचास में भी नहीं बन सकते, क्योंकि जो बीस तीस तक कुछ नहीं बन सकता वो आगे भी नहीं बन सकता। वजह यह है कि दुनिया ने अब ये तय कर लिया, ख़ासतौर पर कोविड नाइन्टीन के बाद। सिर्फ कोविड नाइन्टीन ही मसला नहीं था, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन देख रही थी बहुत सालों से कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में और चाइना का जो बिजनेस का स्टाइल है वो इतना अन बिजनेस था, नॉन बिजनेस तरीके से चल रहे थे, मैनिपुलेशन थी मुकम्मल तौर पर। तो दुनिया पहले ही इनसे ख़बरदार हो चुकी थी। मिसाल के तौर पर ये जो चाइना की ऐप हैं या चाइना की हुआवेई जो आ, इनका बिजनेस करना भी मकसद था, दुनिया का बिजनेस भी हड़प करना मकसद था, साथ साथ पूरी दुनिया की जासूसी करना भी मकसद है।
कंपनी है।
ठीक है, ये सारी चीज़ें वाज़ेह होती चली जा रही थी। अगर ये कोविड नाइन्टीन ना भी आता तो कोविड नाइन्टीन ने तो जैसे कहते हैं ना last nail on the coffin वाली बात की बात की है। तो अब ये बात दुनिया पर रोशन हो गई। मैं बहुत बड़ा क्रेडिट देता हूँ मोदी सरकार को इस बात का। हमें किसी को तवक्को नहीं थी कि इतना वो यानी प्रॉम्प्ट एक्शन लेंगे। उन्होंने इमीडिएटली दो तीन दिन के अंदर 59 ऐप्स उनकी बैन कर दी। दुनिया तो अभी सोच भी नहीं रही थी, सिर्फ ऐसे ख्याल ही था वेग सा कि शायद ऐसा होना चाहिए। इंडिया प्रूव्ड कि उन्होंने कहा कि दुनिया की आज की सबसे बड़ी इकॉनमी जो है डिजिटल है ना, तो हम आप जो आपका ख्वाब है कि हम अब डिजिटल इकॉनमी में नंबर वन दुनिया में बने, पहले तो हम 59 ऐप आपकी जो है ना मोस्ट पॉपुलर वो हम बैन करते हैं। इंडिया में बैन है तो 1.3 बिलियन लोगों की कंजम्पशन से बैन है। साथ ही अमेरिका ने कह दिया भाई बहुत ही बढ़िया काम किया, हम भी ऐसा सोच रहे हैं। ये अभी सोच ही रहे हैं। देखिए मतलब ये ये बहुत बड़ा, मैं आ, मीडिया पर देख रहा हूँ जो मोदी जी के ख़िलाफ़ जितने भारतीय जैसे वो जर्नलिस्ट या स्कॉलर सो कॉल्ड, इनके ख़िलाफ़ कह रहे थे जी कि चाइना को सही हैंडल नहीं कर रहे, हैंडल नहीं कर रहे। आफ्टर अ वीक मैंने न्यूयॉर्क टाइम्स में कल एक आर्टिकल देखा जो इंडियन नजाद वो मिस्टर सनंद जो हैं उनका लिखा हुआ, वो भी मान गए। उन्होंने कहा कि भाई ये तो कमाल ही कर दिया, इंडिया ने चाइना को वो मैसेज दिया है कि प्रैक्टिकली बता दिया कि you are no longer IT champion on this planet.
अच्छा मुझे ये बताइए ताहिर साहब, उन्होंने तो 59 ऐप्स बंद कर दिए, अमेरिका जैसा कंट्री अभी सोच रहा है, बाकी के वेस्टर्न कंट्रीज भी अभी उन्होंने तो ये भी नहीं कहा कि हम सोच रहे हैं।
जी। या सोच रहे हैं, ठीक बात,
क्या वजह है कि एक 59 ऐप्स जो हैं, हैं जी, वो बंद करने से उनको क्या नुकसान होगा? Number one. Number two, Hindustan के पास इतना बड़ा आईटी का मतलब सामान है, आईटी का इतना बड़ा एजुकेशन है कि हिंदुस्तान के लोग आज अमेरिका की 38 कंपनियों के सीईओ बने हुए हैं और जो दुनिया की सबसे बड़ी टेक कंपनीज हैं उनके हेड जो है वो इंडियंस हैं।
बिल्कुल ठीक।
तो वाई not, हाँ जी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अब ये किए हैं पैक, एक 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 तो आ गया वहाँ पर हिंदुस्तान के एक आ, मतलब साइंटिस्ट ने या एक शख्स ने समझ लो कि उसने एक ऐप शुरू कर दिया।
जी।
टिकटॉक की तरह और उसके लाखों जो हैं उन्होंने डाउनलोड कर दिया।
Right.
Why not other countries have decided?
देखिए दोनों बातें डॉक्टर साहब, जो अदर कंट्रीज़ हैं वो डिसाइड कर रहे हैं, लगता है वो ज़रा स्लो होते हैं अपनी अनाउंसमेंट में, लेकिन यही उनकी नाकामी है। देखिए इंडिया ने, मैं बहुत कन्विंस हुआ हूँ कि इतना प्रॉम्प्ट एक्शन लिया, सोचने की बात तो दूर की बात है, सीधा एक्शन सामने आया कि भाई इनफ is enough. अच्छा, वो उससे आपने ये भी पूछा, मैं इसको भी एड्रेस करता हूँ, उससे क्या फ़र्क पड़ा? उससे फ़र्क ये पड़ा कि ये एक जाइंट बन रहे थे। देखिए डॉक्टर साहब, आज से कुछ चालीस पचास साल पहले बड़ी कंपनियां थी फोर्ड, या बड़ी कंपनियां थी मैकडोनल्ड, अब बड़ी कंपनियां गूगल। गूगल की तो कोई मतलब कोई अपना वो भी नहीं होता ना कि कोई इन, इन्वेंटरी भी नहीं होती कि भाई ये आपके यहाँ जी इतने बिलियंस डॉलर का सामान पड़ा हुआ, जिस तरह वॉलमार्ट के पास पड़ा हुआ है।
राइट
ये तो वर्चुअल दुनिया है ना, ठीक है। अब ये वर्चुअल दुनिया ही दुनिया को आगे लीड कर रही है।
राइट
तो इंडिया ने ये देखा कि अगर ये वर्चुअल दुनिया को तो तोड़े ना हम इनकी, इसकी बदमाशी को तो तोड़े। जैसे आपने कहा, जब भारत के पास इतना एक्सपर्टीज है आईटी की वर्ल्ड, भारत के जो बहुत सारे जो लोग हैं भारतीय ओरिजिन के, वो गूगल हो, बहुत बड़ी बड़ी आईटी वर्ल्ड की वो ठीक ठीक है, उस सब में बड़े बड़े ओहदों पर है।
राइट, Facebook ले लीजिए, माइक्रोसॉफ्ट ले लीजिए,
लेकिन वो भी लोग ज़रा सो कॉल्ड लिबरल सेकुलर है ना, उनको भी कारोबार से गर्ज है, भारतीय प्राइड से नहीं गर्ज। चाइनीज का जो मसला था वो चाइनीज का कारोबार भी होता है, चाइनीज प्राइड भी होता है,
राइट। ये ये तो एक एक खूबी माननी पड़ेगी जो उन्होंने अपने लोगों के बीच में ना जज्बा पैदा किया हुआ।
ठीक है, ठीक। लेकिन इस खूबी के साथ साथ एक दूसरा एस्पेक्ट भी डॉक्टर साहब है, जब पैसे की बात आती है ना फिर प्राइड खत्म हो जाता है। क्योंकि अब ये जब ऐप्स बैन हुई तो ये ऐप्स के मालकान कौन है? ये तो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के ही पॉलिट ब्यूरो के बड़े बड़े लोग हैं ना। तो उन्होंने जी को और सबको कहा कि भैया आप हमें कहाँ फेंक रहे हो, हम हमारा ड्रीम जिसको चाइना ड्रीम बोलते हैं, ये एक ऑफिशियल ऑफिशियल फ्रेज है, हमारा चाइना ड्रीम तो दुनिया का माइट बनना है, जाइंट बनना है, अब ये तुम हमें कहाँ फेंक रहे हो? तो वो पॉलिट ब्यूरो की अंदर की बात, उन्होंने कहा पहले इससे तो भारत के साथ अपनी कशीदगी तो ख़त्म करो ना, अभी तो अमेरिका सर पे आ रहा है।
राइट।
तो अमेरिका, यूरोपियन यूनियन, आपने कहा ये क्यों स्लो है? मेरा ये ख्याल है कि एक तो इनका स्टाइल है ज़रा स्लो होने का, जो अच्छा स्टाइल नहीं है, लेकिन ये आप देखेंगे ख़ास तौर पर अम, अम, अमेरिका की तरफ से।
नहीं, पर आपने ये कहा कि ये इनका स्टाइल है। जब ट्रंप प्रेसिडेंट बने और ड्यूटीज़ लगाने में उनके ऊपर उन्होंने सेकंड नहीं लगाया, इसको हटाने में क्या क्या क्या?
जी। डॉक्टर साहब ड्यूटी लगाने में भी वो सेकंड नहीं कई कई साल दो साल लग गए बातें चल चलती रही।
नहीं नहीं, वो देखिए वो देखिए, वो वही बात है। जैसे चाइनीज़ ने वर्ल्ड लीडर्स को इस तरीके से कन्विंस किया हुआ कि आप हमारे साथ ट्रेड करिए, वो ट्रेड के चक्कर में पड़े रहे ट्रंप साहब कि देखिए 800 बिलियन का ट्रेड है, उसमें हमें 400 बिलियन का घाटा पड़ता है, मैं उसको दूर करूँगा, मैं इनसे बातचीत करूँगा।
या राइट।
तीन साल तो वो बातचीत करते रहे।
वही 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 मैं कह रहा हूँ ना कि वो सिर्फ़ शोर ही चलता रहा। फिर सदर ट्रंप ने इसी साल के शुरू में ये भी कह दिया कि जब China is a good friend of mine ठीक है?
हाँ हाँ। वो वो फरवरी मार्च तक तो वो तारीफ़ करते रहे जी की।
हाँ जी वो मतलब ऐसे और कोई पता नहीं कि सदर ट्रंप फिर किसी वक्त तारीफ़ कर दे। <laughs> ये लेकिन चलिए सदर ट्रंप की तारीफ़ तारीफ़ या ना तारीफ़ का कोई इतना मैटर नहीं करता असल मैटर ये करता है कि जो चाइना के ट्रू जो अलायंसेस हैं अमेरिका की बाकी लेफ़्ट की कुव्वतों में वो बड़े ख़तरनाक हैं।
को छोड़िए वो तो चलिए।
चाइना हॉलीवुड में घुसा हुआ है चाइना तमाम बैंकों में घुसा हुआ है न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में घुसा हुआ है चाइना अकेडेमिया में थिंक टैंक्स में घुसा हुआ है मीडिया में घुसा हुआ है। लेकिन अब यह है कि अभी रिसेंटली एफआईए के एफआईए कह रहा हूँ एफबीआई के जो हेड हैं मिस्टर तो उन्होंने साफ़ कहा अभी पिछले हफ़्ते उन्होंने कहा कि हमने अब फाइलें खोल दी हैं कि चाइना ने किस किस तरह हमारे इदारों के अंदर इन्फिल्ट्रेशन की हुई है।
हेड है। पर आप सिर्फ़ यूएसए के पे डिपेंड कर रहे हैं। यूरोपियन यूनियन इतनी बड़ी, इतना बड़ा देश है, मतलब 28 कंट्रीज़ का इतना बड़ा देश है, अब तो सताईस रह गए, और इंग्लैंड भी, तो उन, उन उनको भी तो बीच में हम लेके आए ना कि किस तरीके से यूरोपियन यूनियन जो है वो भी, वो कोई छोटी इकॉनमी तो नहीं है ना इकट्ठे, और किस तरीके से उनके बीच में मेरा ख्याल ज़्यादा घुसे हुए हैं ये।
जी एब्सोल्यूट चाइनीज़ बहुत उनके अंदर घुसे हुए हैं। अलबत्ता इंग्लैंड को कुछ होश आई हुई है। इंग्लैंड इसीलिए तो ईयू से निकलने की बात भी करता है हाँ। और वो भी मत मतलब उनका ब्रेग्जिट हो गया।
निकल ही गया वो, अब ऑफिशियली तो निकल गया।
ठीक है वो एक अपनी जगह पे है। इंग्लैंड बहुत स्ट्रांग कंट्री है बहुत बड़ा कंट्री है एक इकॉनमी बड़ी स्ट्रांग है पॉलिटिकली दुनिया में बहुत स्ट्रांग है अभी भी स्ट्रांग है। तो उसमें इंग्लैंड एक्शन ले रहा है। यूरोपियन यूनियन जो है ना वो चूँकि लेफ़्ट ब्लॉकों में ज़्यादा घुसी हुई है उनके बहुत सारे जो लीडर हैं लेफ़्ट के हैं लेकिन अब जब मार पड़ी है अब जब कोरोना के चक्कर में वो डिसीव किया है चाइना ने उनको तो थोड़ी थोड़ी लेफ़्ट के लोगों को भी होश आना शुरू हुई है कि भाई हम इस तरह तो मारे जाएँगे लुटे जाएँगे। तो मेरा ख्याल है ये डॉक्टर साहब उनसे मैं बहुत प्रॉम्प्ट एक्शन की एक्सपेक्ट आस नहीं रखता।
आ, आस, आस नहीं रखता।
इतना ही काफ़ी समझता हूँ कि उनको कोई होश आ रही है।
नहीं, आज से दस दिन पहले पॉम्पियो साहब ने ये कहा कि हम भी ये सोच रहे हैं। पहला बयान देखिए, क्योंकि पॉम्पियो साहब की जो पास्ट है ना, वो एक ऐसा पास्ट है जिसके उनको पता है कि दुनिया में जो ये बड़े कंट्रीज़ हैं ये क्या क्या करते हैं, किस किस्म के ये तमाशे करते हैं और किस किस्म की इनकी सोच है, क्योंकि सीआईए का आदमी है।
जी। राइट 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 बिल्कुल ठीक।
हाँ जी, इसी तरीके से जब मैं पुतिन को सोच देखता हूँ फिर मुझे पता लगता है कि ये तो केजीबी केजीबी से आया हुआ है, इसकी सोच जो है वो केजीबी से तो अलग नहीं हो सकती ना, वो तो कभी डेमोक्रेटिक नहीं बन सकती।
ठीक।
That's number one. जब पॉम्पियो साहब ने ये बात कही, हाँ जी, उसके ऊपर अभी तक ट्रंप ने पर्सनल कोई रिएक्शन नहीं किया, उनकी अपनी कोई स्टेटमेंट नहीं आई, सिर्फ स्टेटमेंट पॉम्पियो की तरफ से आई है।
पॉम्पियो की तरफ से आई है, लेकिन ट्रंप साहब ने अभी पॉम्पियो के स्टेटमेंट के बाद दो दिन बाद उनसे पूछा गया था, तो उन्होंने भी कहा कि हम कंसीडर कर रहे हैं। ए, एक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी ने सवाल किया था जर्नलिस्ट ने, जी माइक पॉम्पियो ने ये कहा है तो प्रेसिडेंट आप क्या कहते हैं? तो उन्होंने कहा कि वी आर कंसिडरिंग स्ट्रांगली, ये उन्होंने ज़रूर कहा। ठीक है। तो देखिए, मेरा ये ख्याल है कि प्रेसिडेंट ट्रंप हो या पॉम्पियो हो, इनसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो पॉलिसी मेकर्स हैं ना, वो ये डिसाइड करें अमेरिका में, तभी बात बनेगी। और मुझे ये लगता है कि ये आने वाले कुछ हफ्तों में और हो सकता है कुछ दिनों में कम से कम टिकटॉक का तो ऐलान करते हैं, क्योंकि टिकटॉक सबसे डेंजरस और सबसे बड़ी उनकी ऐप है। वो ये कह दें कि इसको तो हम बैन कर रहे हैं।
खैर मैंने तो आज तक टिकटॉक को कभी डाउनलोड नहीं नहीं किया, तो I don't know exactly वो।
जी, मैंने डिलीट कर दिया।
अच्छा, मैसेज रोज़ उनका आता है कि जी आप इसको डाउनलोड करो, आ, लेकिन मैंने कभी किया नहीं।
जी,
लेकिन आ, मैं ये समझना चाहता हूँ कि ये जो ऐप्स हैं, देखिए ऐप्स बनती हैं चले जाती हैं, ऐप्स बनाने में कोई टाइम नहीं लगता।
बिल्कुल बिल्कुल सही है।
अगर उन अगर वो दुनिया के हर जगह पे पहुँचे हुए हैं, उनके लोग पहुँचे हुए हैं, तो वो किसी और कंट्री से बैठ के भी ऐप बना सकते हैं। App app is not a problem.
लेकिन डॉक्टर साहब वो पता चल जाता है, ऐप इतने बड़े लेवल पे नहीं जाती। ऐप तुम्हारी TAG TV की भी है, कितने लोगों ने डाउनलोड की हुई है? बहुत ज़्यादा लोगों ने तो नहीं की हुई ना। ठीक है
अरे भाई, अगर आप लोगों ने नहीं की हुई, जो हमारे दर्शक हैं, हम आपको रिक्वेस्ट करते हैं कि आप TAG TV के ऐप को डाउनलोड करिए। सातों दिन प्रोग्राम इसके ऊपर बहुत बढ़िया बढ़िया लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जो है ताहिर साहब लेके आते हैं। डिफरेंट डिफरेंट गेस्ट होते हैं, इंडिया से गेस्ट होते हैं, पाकिस्तान से गेस्ट होते हैं, अमेरिका से गेस्ट होते हैं, कनाडा से गेस्ट होते हैं। तो आप उस ऐप को ज़रूर डाउनलोड कीजिए ताकि आप अगर घर से बाहर भी हों, टीवी के सामने ना भी हों, तो आप अपने फ़ोन के ऊपर भी देख सकते हैं। तो इसलिए TAG TV की ऐप, नाम तो यही है ना?
जी, टैग TAG TV का। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया हमारी एडवर्टाइजमेंट करने का, <laughs> हमारे पैगाम आगे पहुंचाने का।
नहीं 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 टैग नहीं मुझे पता, मैं सबसे पहले तो मैं अभी आपसे कहूँगा मेरे फ़ोन में डाउनलोड कीजिए,
ठीक है डॉक्टर साहब बात यह है, मैं वही कह रहा हूँ,
क्योंकि मैं आपके प्रोग्राम यूट्यूब पर देख लेता हूँ ना सारे।
हाँ हाँ हाँ, वो ज़ाहिर है TAG TV की जो जो ऐप है, वो जो हमारी स्ट्रीम है, जो जो कोई भी रेगुलर टीवी चैनल होता है उस तरह की हमारी ट्वेंटी फोर सेवन स्ट्रीम है।
हाँ, राइट,
सर मैं इस हवाले से कह रहा था कि हमारी एक सादा सी ऐप है जो जो हमारे प्रोग्राम दिखाती है। लेकिन ये जो ऐप्स हैं जैसे Twitter की ऐप है जैसे Facebook है ये बहुत हाई टेक है बहुत बड़ी बड़ी। अब अगर Facebook के मुकाबले में कोई ऐसा ही सोशल मीडिया लेकर आता है कई हैं वो कहीं लोगों को नाम भी नहीं पता उनके क्योंकि असल चीज़ तो ब्रांड बनने की है। जब Facebook ब्रांड बना तो Facebook को भी अपनी ऐप में अपने उस सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म में हर लम्हे तब्दीलियाँ करनी होती हैं और उनके लाखों एम्प्लॉयज़ हैं दु, दुनिया भर में ठीक है?
हाँ हाँ जी हाँ।
तो वो जो बड़े ब्रांड बनते हैं उनकी जो जो पीछे उनकी परफॉर्मेंस है वो भी फिर बहुत बड़ी होती है।
प्रोग्राम आप देख रहे हैं ब्रेन ब्रस्ट ब्रेन ब्रस्ट में बात हो रही है कि चाइना ने इंडियन बॉर्डर से रिट्रीट किया है। क्या इसमें उनकी हार है या दोनों कंट्रीज़ ने आपस में बैठ के फैसला किया है? ये भी एक बहुत बड़ी बात है। रिट्रीट करने के बाद कुछ ऐसी जब चाइना ने इस किस्म की हरकत की तो उस वक़्त बहुत ज़्यादा वर्ल्ड लीडर्स का रिएक्शन आया, जिसमें मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा रिएक्शन जो है वो फॉरेन सेक्रेटरी यूएस पॉम्पेयो साहब का आया। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान के साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादती की है चाइना ने और अब वो रिट्रीट होने के बाद अगर आगे से वो कभी भी कुछ करेंगे तो we will stand with India. जो अमेरिकन हिस्ट्री है वो तो मुझे ये शो नहीं करती कि ये ऐसी हरकत मतलब लड़ाइयों में स्टैंड करें, लेकिन फिर भी ताहिर साहब तो पूछते हैं शायद अभी तो इलेक्शन भी आना है चार महीने के बाद, साढ़े तीन महीने ही रह गए, तो पता नहीं उस इलेक्शन में क्या होगा, इनकी पॉलिसी जो है वो चलेगी नहीं चलेगी, अगर नया आ जाता है तो क्या होता है। लेकिन फिर भी ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि अमेरिका की जो आज तक की हिस्ट्री है उसमें तो ताहिर साहब वो आ, किसी कंट्री के साथ खड़े नहीं हुए एक्सेप्ट जहाँ पर उनका अपना पर्सनल मुफाद होता है। अब क्या ये मतलब इनकी जो है सोच बदल जाएगी?
देखिए अमेरिकन की सोच उस तरह तो नहीं बदलेगी वो अभी भी अपने इंटरेस्ट के पीछे ही जाएँगे। हाँ। ठीक है? अब उनके इंटरेस्ट चेंज हो रहे हैं। पहले मिसाल के तौर पर इंडिया के मामले में वो उनके अच्छे रिलेशनशिप रहे कारोबार भी होता रहा कोई बहुत ऐसी सख्त बातें भी इंडिया के ख़िलाफ़ कभी नहीं की। लेकिन इंडिया को सबसे बड़ा चैलेंज जो होता था या तो पाकिस्तान की तरफ़ से होता था या चीन की तरफ़ से होता था। पाकिस्तान की तरफ़ से जो चैलेंज होता था इंडिया को उसमें कभी अमेरिका ने इंडिया का साथ नहीं दिया था।
नहीं दी।
ये इनकी हिस्ट्री है क्योंकि उनको पाकिस्तान से काम रहते थे।
नहीं, पर हम भूल गए सेवेंटी वन की वार में इन्होंने कहा कि हम सिक्स अपना बेड़ा भेज रहे हैं, बेड़ा तब पहुंचा जब वार ख़त्म हो गई।
नहीं वो वो तो पाकिस्तान का भी साथ ना दिया लेकिन इंडिया का भी साथ तो नहीं दिया था ना।
ठीक है?
नहीं नहीं साथ मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि अपने दोस्तों का भी ये साथ जो है ये ये उस वक्त नहीं थे।
ठीक है। हाँ, वो चूँकि उसमें वो सूट नहीं करता था।
हाँ।
ठीक है, वो इतना साथ देंगे आ, मतलब इंडिया का कि चलिए कारोबार होता रहे। पाकिस्तान का भी कुछ साथ नहीं दे रहे थे। पाकिस्तान में भी जो जो इनके काम होते थे वो उतना होता था कि भाई ये हमने सोवियत यूनियन को कमज़ोर करना है, आपको पैसे देते हैं, आप मुजाहिदीन बनाएं, हम भी आपके साथ हैं। फिर जब वही मुजाहिदीन इनके गले पड़ गए अमेरिकन के, तो फिर पाकिस्तान से ही कहा कि आप पैसे लें, इनको ख़त्म करें।
अच्छा
पहले पाकिस्तान को पैसे दिए मुजाहिदीन बनाने के, फिर पाकिस्तान को पैसे दिए मुजाहिदीन ख़त्म करने के, और पाकिस्तान भी खुश है इन दोनों कामों पे।
Tahir साहब बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपने की कि किस तरीके से रशिया को ख़त्म करने के लिए इन्होंने पाकिस्तान की मदद ली, किस तरीके से अफ़गानिस्तान की वार जो है उसके हारने के बाद हमने देखा कि विद इन नो टाइम रशिया के टुकड़े टुकड़े हो गए।
जी। जी।
तो इसका मतलब ये है अगर हम डीप सोचें तो अमेरिकन की जो ये एक पर्टिकुलर सोच थी वो तो बड़ी सक्सेसफुल हो गई रशिया के टुकड़े करने में।
डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब मैं आ, मतलब ये वो साल थे जब मैं रशिया में ही रहता था, रशिया के मुख्तलिफ स्टेट्स में रहता था, और हम बड़े यकीन से कहते थे कि असल में अमेरिका ने रशिया को तोड़ने में अपने पैसे ही ज़ाया किए हैं, क्योंकि रशिया ने खुद ही टूट जाना था।
हाँ मुझे पता है। अच्छा। मैंने समझा ये तो बड़ी मैं तरीब बड़ी तरीब वाली मैं तो बात कर रहा हूँ उन्होंने।
नहीं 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 बिल्कुल डॉक्टर साहब मैं एक, एक आपको मिसाल देता हूँ, बड़ी बड़ी सी। जब कोई फॉरेन पावर जाती है किसी कंट्री के टुकड़े करने के लिए तो वहाँ ब्लड शेड होता है। जब कोई बाहर के लोग जाते हैं किसी मुल्क को तोड़ने के लिए तो वो क्या करते हैं कि अपनी मर्जी के लोगों को अपने साथ लगाते हैं, पैसा पंप इन करते हैं, फिर ब्लड शेड होता है, सिविल वॉर होती है। रशिया जब सोवियत यूनियन, रशिया तो नहीं खैर, सोवियत यूनियन जब टूटा है तो कौन सा ब्लड शेड हुआ था? डॉक्टर साहब चार लोग मरे थे हार्डली, वो वो भी कोई आपस में बाल्टिक स्टेट्स में तीन थे। मुझे अच्छी तरह याद है मैं कजाकिस्तान में था, ये थर्टीएथ अगस्त 1991 की बात है।
बात है।
मैं कजाकिस्तान में था, ये बोरिस येल्सन उस वक्त, ये एक अलमाती में नज़रबायोफ जो फर्स्ट, जो communist party of Kazakh Republic का फर्स्ट सेक्रेटरी था उस वक्त, ये उससे मिलने आया, उसने कहा कि हमने हम तुम्हें खिला पिला नहीं सकते। वहाँ इस्लाम करीमोफ भी उज़्बेकिस्तान से आया हुआ था, असगर अकायोफ किर्गिस्तान, ये सब बोरिस येल्सन के पाँव पड़ रहे थे, हाथ लगा रहे थे, जनाब आप हमारे बड़े भाई हो, आप हमें किस मसले में डाल रहे हो, हम तो रोटी नहीं खिला सकते अपने लोगों को अगर आप चले गए। उसने कहा हमारे पास पैसे ही नहीं है। तो अब आप जो हो ना सब के सब, जो first secretary of communist parties हो रिस्पेक्टिवली, अब आप सब के सब प्रेसिडेंट ऑफ your country हो इंडिपेंडेंट। उन्होंने कहा भाई हम तो इंडिपेंडेंट चाहते ही नहीं। किसने कहा कि हम इंडिपेंडेंट चाहते हैं? सही है, मैंने अपनी आंखों से कजाकिस्तान अलमाती कैपिटल में ये देखा।
देखा।
थर्टीएथ अगस्त 99 टेलीविजन पे आ रही है, बोरिस येल्सन ने रशियन में कहा फेडरेशन कॉन्चुलस, फेडरेशन खत्म हो गई।
वो उनके टूटने की वजह अमेरिका पाकिस्तान ये कुछ नहीं थे डॉक्टर साहब वो उनका इकोनॉमिक क्राइसिस था।
नहीं नहीं देखिए देखिए इकोनॉमिक हशर भी क्या हुआ?
जी
क्योंकि जो साल साल की लड़ाई रशिया ने अफ़गानिस्तान में लड़ी है उसमें जहाँ जाने का नुकसान हुआ वहाँ पर इकोनॉमिक भी बहुत नुकसान हुआ।
जी।
एक फैक्टर तो आपको मानना पड़ेगा कि that played a major role.
नहीं डॉक्टर साहब एक फैक्टर था मैं डॉक्टर साहब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात छोड़ूँगा। सोशलिस्ट कम्युनिस्ट कंट्री था रशिया वहाँ से ये कम्युनिज्म की बीमारी आई ठीक है ना?
Movement चली थी।
फिर ये उसके बाद चाइना आया। अब चाइना और रूस का फ़र्क देखें। रशिया ने ये किया कि जो उसका साथ देता था चाहे मिडिल ईस्टर्न कंट्री हो इवन पाकिस्तान में जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सोशलिज्म का नारा लगाया तो उन्होंने मुफ़्त स्टील मिल लगा कर दे दी। रशिया की इकॉनमी की वजह यह कि रशिया की जो कम्युनिस्ट पार्टी थी करप्शन भी थी मुझे पता हमने देखी हुई है।
बहुत करप्शन थी।
लेकिन इसके बावजूद ना वो पेट्रियाटिक भी थे अपने फार्मूले के साथ वो जो कम्युनिज्म का था। वो जाके जो प्यार की बात करता था वो मुफ़्त जाके ना फैक्ट्रियाँ लगाते फिरते थे और डोनेट कर देते थे। लो जी ये तुम्हारी है। चाइना ने चाइना का ये था कि वो आपको बाकायदा वो जो हमारे एक एक इंडियन समाज में ऐसे एक बना हुआ ना बनिया का वो असल में चाइना पे फिट होता है।
मतलब चाइना का उल्ट।
वो ऐसे पता नहीं इंडियन पे क्यों फिट होता है मुझे समझ से नहीं आती बात। वो चाइना है चाइना एक्चुअली बनिया है। चाइना का ये स्टाइल था कि मैं खून भी चूसूँगा तुम्हें थोड़ा सा खून भी दूँगा तुम्हारे ही खून में से थोड़ा सा खून तुम्हें दे दूँगा बाकी खून मैं मैं पीऊँगा।
हाँ। कुछ
और ये जो फैक्ट्री है ये सोशलिज्म वोशलिज्म के नाम पे ही चलो लगा लो लेकिन ये आपको फ्री नहीं मिलेगी। आप भुट्टो साहब की चाइना के साथ बड़ी दोस्ती थी। चाइना ने क्या कुछ दिया भुट्टो साहब को? बल्कि उल्टा पाकिस्तान से ज़मीन ले ली कश्मीर की।
हाँ।
वो कोई लाखों किलोमीटर का जो एरिया है वो ले लिया <laughs> गिफ्ट के तौर पर। ठीक है?
कि हम आपकी मदद कर रहे हैं।
हाँ और नेहरू साहब बड़े वीक थे इन चीज़ों में।
हाँ। ओ या।
ठीक है? तो वो मतलब अभी तक प्रॉब्लम बना हुई है जो लद्दाख की जिसकी हम बात कर रहे हैं ये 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 वहाँ से चली आई है।
यही अक्साई चीन का जो स्ट्रक्चर है और जो बाकी का जो स्ट्रक्चर है, जो रोड बन रही है, जो हाईवेज़ वहाँ पर बन रहे हैं या जो वहाँ पर उन्होंने एयर मतलब पोर्ट्स बनाए हैं, ये सारे के सारे इन्हीं की ज़मीन है।
ठीक है डॉक्टर साहब मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ। अफ़गानिस्तान एक रूरल इलाका है ठीक है? इसी तरह के रूरल इलाके होते थे उज़्बेकिस्तान और ये सारे इसी तरह के अनडेवलप्ड इलाके होते थे। जब रशिया वहाँ पे गया है सोवियत यूनियन गया है हर मुल्क में वहाँ पे इलेक्ट्रिक ट्राम्स हैं हर मुल्क में मेट्रो है ठीक है? यानी कनाडा से बेहतर मेट्रो है ताशकंद में वो सब रशिया ने लगा के दी उनको।
ताशकंद
एजुकेशन रेट डॉक्टर साहब हंड्रेड परसेंट है ठीक है?
हाँ।
क्लीनलीनेस रेट जो है हंड्रेड परसेंट है जो जो लोग उन उन रियासतों में गए हैं हाँ। मैं मैं इनकी बात नहीं कर रहा हंगरी पोलैंड वहाँ पे रशिया ने बर्बादी की क्योंकि वो वो ऑलरेडी डेवलप्ड थे।
हाँ ये तो हाँ।
वो चूँकि ज़रा थोड़े से स्टबर्न थे सोवियत्स की बात नहीं सुनते तो उनके साथ उनका क्लैश हुआ। ये गरीब मुल्क थे इन सबको उन्होंने डेवलप कर दिया।
है नहीं ये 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 तो खासियत माननी पड़ेगी।
चूँकि वो अच्छा अब वो अब इकोनॉमी तो यहीं पे बर्बाद हुई ना उनकी। <laughs> कहाँ पे जाना था पैसा?
मतलब दे दे के कौन
रशिया तो कारोबार तो दुनिया के साथ करता नहीं था।
हाँ मतलब उनकी जो सोच है हाँ वो दोबारा वर्ड जितने भी हमारे देख रहे हैं ये एक सिर्फ हम जो वर्ड यूज़ कर रहे हैं वो बनिया इसलिए नहीं यूज़ कर रहे कि बनिया के लिए एक, एक सो कॉल्ड एक ना इकोनॉमिक फिलोसफी जो है वो बनी हुई इसलिए।
जी बिल्कुल।
तो उनकी जो सोच थी वो इकोनॉमिक सोच नहीं बनी।
नहीं बनी।
हाँ जी अगर वो बन जाती तो मैं समझता हूँ जितने उनके पास कंट्रीज़ थे जितने उनके पास रिसोर्सेज थे ये तो आप भी मानोगे जितने रिसोर्सेज थे वो दुनिया की सबसे पावरफुल ताकत बन सकते
डॉक्टर साहब अब भी आपने पीछे पुतिन की बात की। मैं उनको तब से देख रहा हूँ जब मैं उधर था तब केजीबी के वो हेड थे। मतलब देख रहा हूँ मेरी मुराद है मेरी मुलाकात नहीं हुई।
हाँ हाँ मतलब उनकी उनकी हाँ।
ऑफ कोर्स वो बहुत बड़े आदमी है। ठीक है। वो मतलब अभी जॉन बॉल्टन ने अपनी किताब में लिखा है वो कहते हैं कि मैं ट्रंप माइक पॉम्पियो और प्रेसिडेंट पुतिन एक मीटिंग में थे तो कहने लगे मैं कन्विंस हो गया कि जितना दुनिया का पुतिन को पता है ट्रंप साहब को तो उसका अशर अशीर भी पता नहीं है।
नेचुरली केजी केजीबी का आदमी।
सर केजीबी का आदमी और रशिया दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है अपनी जियोग्राफी में। रिसोर्सेज में एनर्जी के रिसोर्सेज में दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। बीस सौ छत्तीस तक वो फिर दोबारा बन बन गया है। चाहे चाहे वो डिक्टेटोरियलशिप है लेकिन वो आदमी तो इतना स्मार्ट है।
अपनी कंट्री के लिए।
बहुत अच्छा अपनी वो ठीक है वो डेमोक्रेसी नहीं चलने देते वहाँ पे उनका एक अपना स्टाइल है। मैं उस पर आप और मैं अलग शो कर सकते हैं लेकिन वो बहरहाल उसको चाहा जाता है। ऐसी बात नहीं कि उसको चाहा नहीं जाता।
नहीं अभी भी देखिए सेवेंटी परसेंट लोग जो हैं अभी भी उसको चाहते हैं।
या
देखिए बेसिकली क्या है कि हम बात जो बात कर रहे हैं चाइना का रिएक्शन और चाइना के ऊपर वर्ल्ड का रिएक्शन ये जो बात है ये एक बहुत बड़ी बात है कि चाइना की जो अब थिंकिंग है या तो उनको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट चेंज करनी पड़ेगी उनको दुनिया के साथ चलना पड़ेगा और उनकी ये ये जो सोच है कि नहीं हम अपने हिसाब से नंबर वन बन जाएंगे अब वो तो होना नहीं। That is very clear no one is going to accept जिस तरीके से वो अपनी करेंसी को मैनिपुलेट करते हैं जिस तरीके से वो लोगों के साथ डील करते हैं और घटिया माल दे के बढ़िया माल के पैसे लेते हैं अब तो वो भी नहीं चलना। अब तो वो माल जो है जब आएगा हाँ जी पहले चेक होगा तब आके उसके पैसे मिलेंगे। आगे क्या होता था मैंने यहाँ के कुछ लोग हैं जो चाइना से डील करते हैं पैसे पहले भेज देते हैं बाद में ये नहीं पता कंटेनर में से निकलना क्या है। हाँ जी ठीक है कि सिक्सटी परसेंट माल वो ठीक भेजते हैं लेकिन फोर्टी परसेंट भी बिलियंस का माल होता है। तो मेरा ये मानना कि आने वाले टाइम के ऊपर दुनिया में अब इनकी ये तो फिलोसफी नहीं चलेगी तो फिर इनका फ्यूचर क्या रह गया?
चाइना का फ्यूचर अब लोग प्रिडिक्ट कर रहे हैं एंड ख़ास तौर पर इंडिया ने एक ऐसा बड़ा लेसन दिया है। लोगों को समझ नहीं आ रही कि इससे बड़ा लेसन कोई नहीं है चाइना के लिए। लोग ये समझते हैं कि जो इंडिया ने लेसन दिया है प्रैक्टिकल लेसन दिया ना बातचीत का नहीं था प्रैक्टिकल बैन
मतलब जो 59 बैन की है।
बहुत बड़ा लेसन उसके बाद वो ये आप जो दुनिया के एनालिस्ट कह रहे हैं कि चाइना अब रीथिंक कर रहा है अपनी रिविजिट कर रहा है अपनी पॉलिसी अपनी पॉलिसी क्योंकि वो जो वो कारोबारी लोग हैं मतलब कारोबारी लोग से मुराद ये है कि वो जो उनकी कम्युनिस्ट पार्टी है वो भी कारोबारी जो आम चीनी
हाँ जी ऐप अपनी फिलॉसफी को। वही है वही वही तो सब कोई कर रहे हैं।
और जो आम चीनी भी डॉक्टर साहब है वो बेचारा बड़ा अच्छा शख्स होता है। आप ये देखते हैं कितने हार्ड वर्किंग होते हैं चाहे चाइनीज पूरी दुनिया में रहते हैं।
ओ या।
ठीक है? मैं उनकी इस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इज्जत करता हूँ जो कि जो कनाडा में अमेरिका
ताहिर साहब मैं मैं अपने दर्शकों को बता दूँ कि दुनिया की सबसे डिफ़िकल्ट जो रेलवे लाइंस बनी है अमेरिका में और कनाडा में उसमें सबसे ज़्यादा चाइनीज़ ने अपनी जानें दी हैं। ये याद रखिए 1800 सन में हाँ जी सैकड़ों नहीं हज़ारों चाइनीज़ जो हैं वो रेलवे लाइनें बनाते हुए मर गए। आप इमेजिन करो कि कितना बड़ा कंट्री है कनाडा ईस्ट से वेस्ट तक लाइन बनाई और अमेरिका के सारे ही जो सूबे हैं उस सब में रेलवे लाइन बनाई जिसमें उनका सबसे बड़ा रोल था जाने देने का और काम करने का। ये मैं ज़रा ऐसे ही बताना चाहता था कि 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 चाइना के अगर बात करें तो कितनी जानें उन्होंने दी हैं।
देखिए ना तभी नहीं नहीं बड़ी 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 सही आपने बात की। जी हमारी लिबरल गवर्नमेंट ने हेड टैक्स पे शायद लिबरल ने या कंजर्वेटिव ने माफ़ी भी मांगी थी।
नहीं ये लिबरल नहीं मांगी।
हाँ शायद तो मतलब ये है कि
माफिया मांगने में तो ट्रूडो साहब बहुत बढ़िया है।
कुछ कुछ माफिया डॉक्टर साहब मांग लेनी चाहिए। <laughs> कुछ में कोई हर्ज नहीं होता क्योंकि जहाँ पे ह्यूमन राइट्स के वायलेशन बड़ी ग्रॉस लेवल पे हुई हुई हो तो उसमें माफ़ी मांग लेने का ये मतलब नहीं होना चाहिए कि उसके बाद आप नीचे ही लग जाएँ।
नहीं पर माफ़ी मांगने के बाद उसके ऊपर कोई काम तो होता नहीं।
हाँ नहीं चलें ये कह दें कि भाई सॉरी ये गलत हुआ था हिस्ट्री में ये एक अच्छी स्पिरिट है हाँ। चाहे कंजर्वेटिव करें चाहे लिबरल करें लेकिन उसके उसका ये मतलब नहीं होना चाहिए कि फिर उसके बाद आप एक्सप्लॉइट होना शुरू कर दें उन फॉरेन ताकतों के हाथों।
कोई नहीं अब हम दोबारा चाइना पर आए।
जी।
चाइना पर आए कि चाइना अगर दोबारा रिविजिट कर रहा है अपनी थिंकिंग को इकोनॉमिक policies को और इधर वो आ, मतलब इंडिया बॉर्डर के ऊपर स्कर्मिशेस कर रहा है तो ये दो चीज़ें कैसे इकट्ठी चलेंगी?
जी। देखिए डॉक्टर साहब चाइना पे ट्रस्ट नहीं करना चाहिए।
हाँ।
ये तो बात पक्की है। चाइना हाँ वही चाइना चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी ही तो है ना वो एक ही है।
चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी पर ट्रस्ट नहीं करना चाइना मीन्स
तो चाइना पे ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। उसकी वजह ये है कि ये आई वॉश करते हैं और अपने सिर्फ और सिर्फ अपने इंटरेस्ट के लिए चलते हैं। कारोबार में डॉक्टर साहब मैं और अगर आप ट्रेड करते हैं तो मैं अपने इंटरेस्ट के साथ सिर्फ आपके साथ ट्रेड नहीं कर सकता। आपका भी इंटरेस्ट होगा तभी बात चलेगी आगे। ठीक है ना? कारोबार में ऐसा नहीं होता म्यूचुअल इंटरेस्ट से बात चलती है।
नहीं पर रीथिंकिंग में
अच्छा री री थिंकिंग में मैं ये कह रहा हूँ ये री थिंकिंग इसलिए कर रहे हैं कि अब उन्हें टफ दुनिया नजर आ रही है।
लेकिन उनको रीथिंकिंग करने दें, नई पॉलिसियां लाने दें, दुनिया को उनके साथ नरम नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये ट्रस्ट वर्दी रजीम नहीं है, किसी सूरत भी ट्रस्ट वर्दी रजीम नहीं है।
राइट,
किसी सूरत भी। डॉक्टर साहब ये मैं बार बार कह रहा हूँ, ट्रस्ट, इन पर ट्रस्ट किया ही नहीं जा सकता। इनको इनके मुताबिक जवाब देना चाहिए। और जो ये कारोबार में गलत हरकतें करते हैं, ह्यूमन राइट्स की ग्रॉस वायलेशन करते हैं, बैक स्टैबिंग का इनका रवैया बन चुका हुआ है, उसका ईंट से पत्थर से जवाब देना पड़ेगा दुनिया को कि आज ये थोड़े से कोई बेहतर पॉलिसी ले आए, नहीं इस पे कोई ट्रस्ट ना करें, ये अगले हफ्ते चेंज हो सकते हैं, ये आप ठीक है।
कुछ भी हो सकते हैं।
तो दुनिया को इतना ही अब विजिलेंट होना होगा जितने ये विजिलेंट है, जितने चाइना की रजीम विजिलेंट है, ये बड़े विजिलेंट है। इसी तरह दुनिया को विजिलेंट होना होगा। अब जब आप अमेरिका की पॉलिटिक्स में देख रहे हैं, वहां ये कर रहे हैं इंटरफेयर।
Tahir साहब, अमेरिकन पॉलिटिक्स के ऊपर तो एक प्रोग्राम ही करना पड़ना है क्योंकि टाइम जो है वो जा रहा है।
जी।
मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात आपसे करना चाहता हूँ कि हम चाइना की बात कर रहे हैं कि वो रीथिंक कर रहे हैं, That's number one.
जी। जी।
Covid nineteen के बाद सारे वर्ल्ड की इकॉनमी जो डिप्रेशन 1929 और 30 में आया था उसके बराबर पहुंच गई है। उस वक़्त इतने रिसोर्सेज नहीं थे, उस वक़्त इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, उनको 10 साल लगे वापस आने में। अब हमारे पास रिसोर्सेज हैं, टेक्नोलॉजी है, हो सकता है कि 2-3 साल में ही सारी इकॉनमी मुड़ के वहीं आ जाए जो कोविड नाइन्टीन से पहले थी और उसके बाद आगे बढ़े। लेकिन सबसे बड़ा यहाँ पॉइंट ये पैदा होता है कि उसमें चाइनीज़ कंट्रीब्यूशन बहुत ज़रूरी चाहिए, क्योंकि कुछ इतनी ज़्यादा हम डिपेंडेंट हैं कुछ चाइना के प्रोडक्ट्स के ऊपर। अब वो तो फिर इसका कुछ फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे।
देखिए, बात यह है कि अगर तो चाइना अपने कारोबार में फेयर तरीके से दुनिया के साथ चले तो दुनिया साथ चलेगी, चाइना के साथ नहीं चलेगी। मतलब एक कारोबार एक कारोबार एक न्यूट्रल चीज़ होती है कि कारोबार में ये मुमकिन नहीं है कि सिर्फ एक शख्स के फ़ायदे पर ही कारोबार चलेगा या एक कंपनी या एक कंट्री के फ़ायदे पर।
ट्रेड
कारोबार में सबका कोई ना कोई फ़ायदा होना ज़रूरी होता है, तो वरना तो कारोबार नहीं चला करते।
ज़रूरी है।
अगर तो चाइना इस तरह चले, अपनी रीथिंकिंग कर ले अपनी पॉलिसीज़ पर, तो फिर तो दुनिया चलेगी। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि अगर चाइना ने अब हैंकी पैंकी की तो दुनिया इतनी सहूलत के साथ चलेगी। मजबूरी दुनिया की हो सकती है,
देखिए मजबूरी तो अभी है, ये तो ये तो ये तो आपको मानना पड़ेगा कि आने वाले जब तक ये खुद अपने रिसोर्सेज क्रिएट नहीं कर लेते।
मजबूरी तो है, वो तो है बिल्कुल।
देखिए मैं आपको ना एक नट्स एंड बोल्ट्स की बात बताता हूँ। मैं लुधियाने से बिलोंग करता हूँ, जहाँ के उसको मतलब लीड्स ऑफ इंडिया कहा जाता है। दुनिया मैक्सिमम नट्स एंड बोल्ट्स वहाँ बनते हैं।
वो नट्स एंड बोल्ट जो एक मज़दूर बनाता है हिंदुस्तान में, वो वो चाइना से महँगा है, चाइना में उससे भी सस्ता है। वो जो नट्स एंड बोल्ट्स बनते हैं, वो अगर अमेरिका में बनाने हो तो दस गुना महँगे हैं, चाइना में बनाने हो दस गुना महँगे हैं। क्योंकि जो यहाँ पर एक आदमी एक घंटे के पैसे लेता है नट्स बोल्ट बनाने के बीस पच्चीस डॉलर, वो तो एक एक मजदूर सारे दिन में लेता है। तो इस किस्म की जो अच्छा nuts and bolts are the most important part, ऐसी ही और चीज़ें हैं।
right.
तो मुझे मुझे तो मैं परेशान हूँ कि ये चाइना के हाथों हथकंडे से बाहर कैसे निकलेंगे।
डॉक्टर साहब देखिए बात यह है कि economy is all about money. Bangladesh और बहुत सारे और आसपास के मुल्कों में थोड़ा बिजनेस क्यों गया, वहाँ इंडस्ट्री क्यों लगी, वहाँ लेबर जो है चाइना से भी सस्ती थी, ठीक है।
ठीक, बिल्कुल।
अच्छा भारत में भी ये काम हो सकता था। अब मोदी साहब कह रहे हैं, अभी उन्होंने कल ही कहा कि भारत एक ग्लोबल इकॉनमी के रिवाइवल के लिए एक लीड होगा, लेकिन उसके लिए फ्रैंकली भारत को अपनी पॉलिसियां जो हैं वो बहुत नरम करनी होगी, जैसे बांग्लादेश में है।
ये तो छः साल हो गए कहते हुए। बात यह है कि छः साल में 600 बिलियन डॉलर के हुए साइन हैं, आई कितनी 60 बिलियन। ये जब तक जब तक आप स्ट्रक्चर चेंज नहीं करोगे ना।
नहीं मुझे देखिए ना, आप मोदी साहब की वो गुजरात की सरकार को याद कीजिए, हाँ वहाँ उन्होंने बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की थी इंडस्ट्रीज़ को अट्रैक्ट करने के लिए, वो वहाँ पे हुई, इसीलिए तो मोदी साहब का एक बहुत बड़ा इमेज बना। मुझे लगता है कि फेडरल में जो फेडरल ब्यूरोक्रेसी है वहाँ की, <laughs> क्योंकि पुराने वो हथकंडों की आदी है जो जो तो वो ज़रा थोड़ा सा टाइम लग रहा है इनको, मुझे ऐसा फील हो रहा है।
देखिए ताहिर साहब, छः साल कम नहीं होते, that's number one. Number two, जितने भी वहाँ पर ब्यूरोक्रेट्स हैं पीएमओ हाउस में, वो सारे के सारे मोदी साहब अपने पर्सनल लेके आए हुए हैं गुजरात से, हाँ जी, सिवाय एक डोवल साहब को छोड़कर, बाकी सारे वहाँ से आए हुए हैं। और अगर वो चाहें, देखिए हिंदुस्तान की अपनी बहुत बड़ी कंपल्शंस है। आप सूबे जो हैं, जो स्टेट्स हैं, वो किसी ना किसी तरीके से अगर साथ नहीं चलती तो आप कुछ भी नहीं कर सकते।
जी जी। राइट राइट ठीक है, ये डेमोक्रेसी का एक मान, ये अमेरिका में भी है।
ये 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 बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हाँ नहीं, ये यहाँ भी होगा, हो सकता है यहाँ भी हो, लेकिन अल्टीमेटली अगर आप कुछ करना चाहते हो तो आपको बाकायदा लीड करना पड़ेगा।
ठीक।
मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान जो है अभी भी, वैसे अंदर अंदर की जो खबरें मुझे आती है, क्योंकि मेरे काफ़ी रिसोर्सेज हैं, अभी अभी भी अभी भी मोदी साहब चाहते हैं कि हमारी पर्सनल मीटिंग हो जी साहब के साथ।
जी।
ये वो तेरह मीटिंगें आज तक कर चुके हुए हैं जब से वो 2002 में बने थे chief minister of Gujarat till लास्ट ईयर वो तेरह मीटिंगें कर चुके हैं उनके साथ पर्सनल।
जी। नहीं
अब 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 मीटिंग मतलब करने का क्या?
नहीं नहीं डॉक्टर साहब मेरा नहीं ख्याल कि अब कोई ऐसी है चूँकि कुछ मेरे पास भी ऐसे खबरें हैं कोई कोई ऐसी नहीं है वो चूँकि एक पॉलिटिकल सुसाइड भी होगा। जी के साथ अब मीटिंग जो है ना वो मोदी जी के लिए एक पॉलिटिकल सुसाइड भी है चूँकि इस वक्त जी के और चाइना के ख़िलाफ़ भारत के जो इमोशंस हैं बहुत हाई और पीक लेवल पे हैं। जो जो मेरी इंफॉर्मेशन उसके मुताबिक ऐसा ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं है।
चलिए मैं मुझे भी पता है थोड़े को मैं
चलिए इस पर तो खैर अब
लेकिन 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 देखिए कई बार ऐसे भी होता है कि जब आप दुश्मन हो जाते हो ना आपको पता है भुट्टो साहब आए शिमला।
वो तो फिर गलत फैसले थे ना
नहीं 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 भुट्टो साहब शिमला आए हैं वहाँ पर लड़ाई के बाद।
जी।
उस वक्त भी यही ऐसे ऐसे ही थे सेंटीमेंट्स।
तो भुट्टो साहब ने तो विन किया था। वो जो जंग पाकिस्तान हारा था 71 में जो जंग एक्चुअल मैदान में हारा था वो भुट्टो साहब को आने की इजाज़त दे के वो भारत लूज कर गया। ठीक है?
नहीं बांग्लादेश तो बना दिया ना।
नहीं नहीं डॉक्टर साहब वो तो अचीवमेंट थी। उसके बाद वो जो 93,000 जो थे वो तो भुट्टो वापस ले गया। असल तो ये था मैसेज कि वो ज़रा और कुछ अरसे रहते उनके पास। और कुछ शराइत मनवाते कश्मीर पे और उन पे फिर वापस होते। ये थी असल जंग।
पर उस वक्त वर्ल्ड प्रेशर बहुत था रशिया का प्रेशर बहुत था। रशिया का
मेरा नहीं ख्याल रशिया का कोई प्रेशर था। उस वक्त बहुत प्रेशर नहीं था। फ्रैंकली मिस इंदिरा गांधी को ये जो जाता है क्रेडिट को उन्होंने किया मैं उनको क्रेडिट नहीं देता। वो भारत की अफवाज और भारत की इंटेलिजेंस कम्युनिटी को मैं देता हूँ। इनफैक्ट ये उनका था ये तो आगे वो थी ना फ्रंट फेस थी ना। वरना वो साबित हो गया कि जिस तरीके से उन्होंने डील किया मेज़ पे भुट्टो को भुट्टो तो जीत गया मेज़ पे। जो वो चाहता था वो लेके चला गया। जो जो भारत ने जंग जीती थी इतनी बड़ी जंग वो वो अपनी जगह जीत है वो तो खैर अंडू नहीं होगी ठीक है। लेकिन उसके बाद इससे आगे कुछ काम लिए जा सकते थे वो नहीं लिया लिया।
ताहिर साहब चाइना retreat किया।
जी।
अब अब वही जो बात आप कर रहे हो हैं आखिर में चाइना retreat के बाद आपको क्या लगता है इंडिया और चाइना?
देखिए इसके बाद ये है कि मुमकिन नहीं है कि अब ये तल्लुकात उस लेवल पे जाएं जो अभी रिसेंट कुछ महीने पहले थे जब प्रेसिडेंट जी ने किया। जो आप बात कर रहे हैं कि मोदी जी मिलना चाहते हैं मैं इसे एग्री नहीं करता बल्कि जी मिलना चाहता है। क्योंकि जी ये कहना चाहता है दुनिया को कि यार हम बड़े ठीक हैं आपस में। क्योंकि जी को जो असल प्रॉब्लम हुआ था डॉक्टर साहब हमने एक बात मिस की साउथ चाइना में जो अमेरिकन गए थे अभी रिसेंटली
गए हुए हैं अभी भी
ठीक है नहीं वो वहां पे है लेकिन उन्होंने एक शो ऑफ किया था पावर को।
वो जो शो ऑफ था जिसमें ऑस्ट्रेलिया भी आ गया था भारत हम्म। पहले ही वहां पे मौजूद था।
हाँ।
ठीक, वो जो शो ऑफ था वो उनको एक और पता चला। असल में मैं मैं यूं समझता हूँ लद्दाख का जो एग्रेशन था वो चाइना का एक टेस्ट था भारत को और दुनिया को, वो टेस्ट उनको महंगा पड़ गया है। तो अब मुझे नहीं लगता कि रिलेशनशिप भारत के और चाइना के नॉर्मल होंगे जैसे थे पहले, कारोबारी भी हों, पॉलिटिकल भी हों, दोनों रजीम के भी हों, अनटिल अनलेस चाइना की जो रिविजिट policies हैं वो practically in next two years साबित ना हो, साबित ना हो।
दुनिया के सामने आए, दुनिया के सामने आए। आज का प्रोग्राम देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है कि आपके कमेंट्स जो हैं वो बेइंतहा आने चाहिए, क्योंकि पता लगना चाहिए कि आप चाइना और हिंदुस्तान के रिलेशन के बारे में क्या सोचते हैं। आपको लगता है कि ये आने वाले टाइम के ऊपर दोबारा अच्छे दोस्त बन सकते हैं या नहीं? दोस्ती का वर्ड जो है ना, मेरा ख्याल है वो चाइना के साथ तो नहीं लगाना चाहिए, लेकिन स्टिल जो रिलेशनशिप है एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिक फील्ड में वो कैसी रहेगी, आपका इंतज़ार करेंगे। Thank you and see you next week.